Hello guys, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में मैं बात करने वाला दो मोस्ट पॉपुलर एक्सटेंशन बोर्ड के बारे में। एक ELV company की ओर से आने वाला 6 सॉकेट का एक्सटेंशन बोर्ड, दूसरा Belkin कंपनी की ओर से आने वाला 4 सॉकेट का एक्सटेंशन बोर्ड, जिसके अंदर 15,000 का आपको क्लेम्स भी मिलता है और लाइफ टाइम वारंटी भी देखने को मिल जाती है। तो वारंटी किस तरह क्लेम करना है, किसके अंदर कितना लोड ले लेता है और इसके अंदर कौन से अप्लायंस आप यूज कर सकते हो, जैसे कि फ्रिज हो गया, AC हो गया, गीजर हो गया, माइक्रोवेव ओवन हो गया, हीटर हो गया, या फिर पूरा कंप्यूटर का सेटअप हो गया, वो लोड उठा पाता है भी कि नहीं, वो इसके अंदर वायर की लेंथ कितनी दी गई, फ्यूज की टेक्नोलॉजी कौन सी यूज की गई, ओवरलोड प्रोटेक्शन इसके अंदर भी है और life time warranty overload protection इसके अंदर भी दी गई है। पर कोई भी आउटर फ्यूज विजिबल नहीं है, तो वो किस टाइप का फ्यूज इसके अंदर दिया गया है, कौन सी टेक्नोलॉजी को यूज किया गया है। और इसके अंदर कोई भी आप अडेप्टर लगाते हो, जैसे कि बड़े साइज का अडेप्टर लगा रहे हो तो इधर लगाने से एक दूसरे से अटैच तो नहीं होता, इधर लगाने से जो कि अगल बगल कोई दूसरा अडेप्टर लगा पाते हो या फिर नहीं लगा पाते हो, वो भी मैं आपको इस वीडियो में शेयर करूंगा। लास्ट में ये भी बताऊंगा इन दोनों में से कौन सा वाला परचेस करना चाहिए, जैसे कि 6 एम्पियर का और ये 10 एम्पियर का है। पर आपको कैसे पता चलेगा आपके अप्लायंस जो भी गैजेट है वो कितना एम्पियर का, वो बेस पे कौन सा वाला आपको परचेस करना चाहिए। तो आप भी सोचो कि अच्छे से एक्सटेंशन बोर्ड परचेस करने के लिए आपका बजट अराउंड 200 रुपीज के करीब है। तो ये ELV company का मैंने परचेस किया 299 का। अमेज़न पे डिफरेंट डिफरेंट सेलर है, CMA कोई 400 500 का सेल कर रहा है, जो Best Seller रहेगा इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वही Belkin वाला 895 का अमेज़न पे, इसके भी डिफरेंट डिफरेंट सेलर है, सेम ये कोई 1200 1300 का सेल कर रहा है, जो Best Seller रहेगा उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जब मैंने परचेस किया ऑफर भी चालू था। ये वीडियो आप 2023 या फिर 2024 में देख रहे हो, 6 मंथ में इस टाइप के एक्सटेंशन बोर्ड अपडेट होते रहते हैं। अभी स्मार्ट एक्सटेंशन बोर्ड भी आगे जो कि फोन के through turn off turn on होते हुए, इनकी लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप एक बार डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लेना। ये प्राइस में रहेगा तो वो भी आप बाय कर सकते हो। ELV वाले के अंदर कंप्लीट 6 सॉकेट है, सिंगल बटन दिया गया है, बटन के अंदर ही लाइट इंडिकेटर है, जब भी पावर ऑन करोगे कुछ इस टाइप की लाइट ग्लो करेगी। बैक साइड में कुछ इस टाइप का इसे आप वॉल पे भी माउंट कर सकते हो। ओवरऑल राउंड देखने को मिलता है। 2 मीटर का कंप्लीट वायर दिया गया है, 10 एम्पियर का सॉकेट और 10 एम्पियर का प्लग इसके अंदर है। Belkin वाले के अंदर 4 सॉकेट है, चाइल्ड सेफ्टी भी दिया गया है, फिंगर वगैरह डालने पे चाइल्ड के जो कि कोई भी करंट नहीं लगेगा। इधर जो कि बटन भी दिया गया है, चाइल्ड सेफ्टी शटर भी दिया गया है और इधर जो कि बटन दिया गया है, इस बटन पे प्रेस करने पे पावर ऑन पावर ऑफ होएगा। लाइट इंडिकेटर इसके अंदर ही है। बैक साइड में हैंग करने के लिए होल्स भी है, तो इजिली आप इसे वॉल पे भी हैंग कर सकते हो। 1.5 मीटर का वायर लेंथ है। कुछ अडेप्टर को मैंने इसके अंदर लगा दिया बड़े साइज के। साइड में आपको इतने स्पेस देखने को मिलता है, तो बड़े से बड़े साइज के इस टाइप का भी अडेप्टर आप अगल बगल में लगाओगे आराम से लग जाएगा। स्पेस काफी अच्छी खासी दी गई है सॉकेट के बीच में। वही Belkin वाले के अंदर भी मैंने 4 अडेप्टर लगाया, तो इनके बीच में इतने स्पेस है जो कि बड़े साइज का अडेप्टर लगाओगे तो छोटे साइज के अडेप्टर आप इस तरह लगा सकते हो। 3 पिन वाला प्लग आराम से कोई भी बड़े साइज के अडेप्टर में बगल में लग जाता है। तो सॉकेट के बीच में स्पेस दोनों के अंदर काफी अच्छी खासी दी गई है। फ्यूज की बात करें, दोनों के अंदर ऑटो कट ऑफ के फ्यूज दिए गए। इनकेस कोई भी हाई वोल्टेज करंट बाहर से आता है, फिर इसके ऊपर वाटर गिर जाता है, फिर कोई भी अप्लायंस इसके अंदर कनेक्ट करके यूज करो इसके ऊपर वाटर गिर जाता है तो ऑटोमेटिकली पावर ऑफ हो जाएगा। फिर से आपको एक्सटेंशन बोर्ड को पावर ऑफ करके पावर ऑन करना रहेगा इस बटन पे प्रेस करके, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का फ्यूज है। ओल्ड वाले एक्सटेंशन बोर्ड के अंदर रेड कलर का फ्यूज विजिबल होता था, वो चेंज करना पड़ता था, पर इसके अंदर ऐसा कुछ भी करने की जरूरत नहीं। और मैं एग्जांपल दे देता हूँ, जैसे कि हमारे घर में पहले के टाइम पे डीपी लगी हुई थी, कुछ भी शॉर्ट सर्किट होता था इस डीपी को आप रिमूव करते थे, इसके बाद में नई डीपी लगाते थे, इसके बाद में एमसीबी आ गया, कुछ भी शॉर्ट सर्किट या फिर अर्थिंग वगैरह कुछ भी होता था तो एमसीबी नीचे गिर जाती थी, अर्थिंग वगैरह शॉर्ट सर्किट को ठीक करने के बाद में एमसीबी को फिर से ऊपर करते थे तो करंट सप्लाई जो कि स्टार्ट हो जाता था, बाकी अप्लायंस को कोई भी इशू नहीं होता था। वो सेम टेक्नोलॉजी इनके अंदर दी गई है। इनके अंदर कौन से कौन से अप्लायंस को यूज कर सकते हो, तो इनके अंदर आप कंप्लीट कंप्यूटर का सेटअप हो गया, LED monitor हो गया, टीवी हो गया, स्पीकर हो गया, सीपीयू हो गया, प्रिंटर हो गया, या फिर चार्जिंग के लिए ऑलमोस्ट ये सारे अप्लायंस इजीली यूज कर सकते हो। कौन से अप्लायंस नहीं यूज कर सकते हो, फ्रिज हो गया, एसी हो गया, गीजर हो गया, माइक्रोवेव ओवन हो गया, हैवी what का हीटर हो गया, ये सारे अप्लायंस आप नहीं यूज कर सकते हो। कंटिन्यूसली ज्यादा मात्रा में करंट खींचते जो कि 16 एम्पियर और 24 एम्पियर के होते हैं अधिकतर। अब जैसे कि ये ELV वाला 10 एम्पियर दिया गया, Belkin वाला 6 एम्पियर का दिया गया है, तो आपको पता कैसे चलेगा कि कौन सा वाला एक्सटेंशन बोर्ड परचेस करना चाहिए। और Belkin में भी 10 एम्पियर का एक्सटेंशन बोर्ड अवेलेबल है, इनकी लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो सबसे पहले आप जो भी अप्लायंस, जो भी गैजेट लगाने वाले हो, इनका आपको एम्पियर जानना पड़ेगा। तो इधर मेरे पास कुछ अडेप्टर सॉकेट्स वगैरह या फिर ये वाली पिन है, इनका एम्पियर मेंशन रहता है इस पे, जैसे कि मैं दिखा देता हूँ। इधर ये अडेप्टर पे इन्होंने मेंशन किया है, ये 4 एम्पियर का देखने को मिल रहा है। वही इस अडेप्टर पे बात करेंगे ये 1 एम्पियर का दिया गया है। वही इस पिन पे बात करेंगे मेरे जो कि सीपीयू की पिन है ये 10 एम्पियर का दिया गया है। वही हमारा इसकी बात करें तो इधर ये वाला जो कि 6 एम्पियर का दिया गया है। इस तरह आपके अप्लायंस के अडेप्टर पे आप चेक कर लीजिए कितना कितना एम्पियर है, इस बेस पे आप एक्सटेंशन बोर्ड परचेस कर सकते हो। 10 एम्पियर है तो 10 एम्पियर वाला परचेस कर सकते हो, पर अच्छा वाला परचेस करना ज्यादा बेहतर है एज कंपेयर टू सस्ता वाला 10 एम्पियर से, क्योंकि काफी सारे एक्सटेंशन बोर्ड होते हैं वो 10 एम्पियर बता देते हैं, पर उसके अंदर जो मटेरियल रियल में यूज करते हैं वो 10 एम्पियर का नहीं होता है। तो वो बेस पे आपको एक हकीकत में 10 एम्पियर का लोड उठाने वाला ही एक्सटेंशन बोर्ड ही लेना चाहिए। वही Belkin वाले ने बताया हुआ 6 एम्पियर 1500 what तक का करंट ले लेगा और इसके अंदर 10 एम्पियर का भी अवेलेबल है, थोड़ा सा एक्सपेंसिव है, इनके लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो आपको इतना पता चल गया रहेगा। अब लास्ट क्वेश्चन आता है दोनों में से कौन सा वाला परचेस करना चाहिए। तो आपका बजट कम है और आपको एक 10 एम्पियर का एक्सटेंशन बोर्ड चाहिए और ऊपर से जो कि सॉकेट के बीच में थोड़ा सा स्पेस वगैरह भी रहेगा, तो वो बेस पे आप ELV वाले की ओर जा सकते हो। और नेक्स्ट आपका बजट भी ज्यादा है और आपके अप्लायंस भी काफी महंगे वाले हैं, फिर गेमिंग वगैरह का पूरा सेटअप है या फिर आपके एप्पल की पीसी है, तो वो सब के लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप है ना Belkin वाले की ओर ही डेफिनेटली जाइए, क्योंकि Belkin वाले के अंदर आपको एक तो लाइफ टाइम वारंटी मिलती है, एक ऊपर से 15,000 तक का कुछ भी इशू आता है तो आप क्लेम कर सकते हो। पर 15,000 रुपये तभी क्लेम कर पाओगे जब आप 6 एम्पियर या फिर इससे कम का ही अडेप्टर लगाओ और कुछ भी शॉर्ट सर्किट होता है, कुछ भी इशू होता है, आपसे खुद से भी होता है वाटर वगैरह गिरने से, तो भी आप इजिली क्लेम कर सकते हो। तो ये चीज आप Belkin वाले के अंदर बेनिफिट देखने को मिलती है, चाइल्ड सेफ्टी भी देखने को मिलता है और इसमें 10 एम्पियर का भी अवेलेबल है। तो बजट ज्यादा तो आप Belkin वाले की ओर ही जाइए। सो दोनों के बारे में मैंने सभी चीज डिटेल में बता दी है। कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। तो ये ELV वाला मैंने परचेस किया 299 का अमेज़न पे, इसके डिफरेंट डिफरेंट सेलर है, सेम ये कोई 500 600 का सेल कर रहा है। जो Best Seller रहेगा उसका लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। वहीं Belkin वाला परचेज किया था 895 का अमेजोन पे, इसके भी डिफरेंट डिफरेंट सेलर है। सेम ये कोई 1300 1400 का सेल कर रहा है। जो Best Seller रहेगा उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और 10 एम्पियर 16 एम्पियर का भी Belkin में अवेलेबल है और इसमें भी अवेलेबल है, इनकी लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप एक बार डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लेना। और ये वीडियो आप 2023 या फिर 2024 में देख रहे हो, 6 मंथ में इस टाइप के एक्सटेंशन बोर्ड अपडेट होते रहते हैं, क्योंकि स्मार्ट एक्सटेंशन बोर्ड आ गए, वाईफाई के थ्रू कनेक्ट होते हो, फोन के थ्रू पावर ऑफ पावर ऑन कर सकते हैं। इनकी लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप एक बार डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लेना। तो आपको वीडियो अच्छा लगा रहेगा, वीडियो अच्छा लगा है जाते जाते वीडियो को लाइक कर दीजिए, इसे और भी इंटरेस्टिंग वीडियो चाहिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much for watching this video.